दोस्तों, आज मैं आपके लिए दो अमेजिंग बेस्ट ऐप्स लेके आया हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है आपके लिए और आपने ये ऐप्स पहले नहीं देखी होंगी। पहली ऐप जो है आपको बहुत पसंद आएगी, दूसरी वाली ऐप है वो आपको और ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो वीडियो आज मेरा पूरा आपने ध्यान से देखना है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारी ऐप्स कौन सी है? हमारी ऐप है Spatial Touch, ठीक है। Spatial Touch ये ऐप है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। लेकिन ये काम कैसे करती है, चल Spatial Touch को यहाँ पे हम चेक करते हैं। जैसे हम Spatial Touch एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपने इसे परमिशन देनी है, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। फिर ये वाली परमिशन भी देनी है आपने, एग्री, फिर एक्सेसिबिलिटी वाली परमिशन आपने देनी है, जैसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। इस तरह करना है आपने, बिल्कुल ध्यान से देखना है, ठीक है। फिर एक्सेसिबिलिटी इंस्टॉल ऐप में जाएंगे, फिर Spatial Touch को आपने यहाँ पे अलाउ कर देना है, ठीक है, कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद I am ready, ठीक है। यहाँ पे अब आपको फिंगर रजिस्टर करनी होगी अपनी, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। कैमरे के पास आना होगा आपका, ये आपके फ्रंट कैमरे के ऊपर ही काम करता है, ठीक है। जैसे मैंने किया फिंगर, इस तरह आपने इसे रजिस्टर करना है, ठीक है। फिंगर को जैसे मैं फिंगर कर रहा हूँ ना, वैसे आपने रजिस्टर कर लेना है, ठीक है। फिंगर को आपने दो तीन बार यहाँ पे ऐसे इस तरह रजिस्टर कर लेना है। तो जैसे मैं यहाँ पर रजिस्टर कर रहा हूँ, बिल्कुल आपने सेम टू सेम वैसे ही करना है, ठीक है। आप दो फिंगर बता रहे हैं ना, तो आपने दोनों फिंगर यहाँ पर रजिस्टर करनी है। मैंने यहाँ पे दोनों फिंगर यहाँ पर रजिस्टर कर रहा हूँ। ये एक्चुअली गेस्चर है एक प्रकार का, ये वर्क करता है आपका शॉर्ट्स पे, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, ठीक है, या फिर आपका यूट्यूब में भी वर्क करता है ये। फिर उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे बेसिक पोस्ट ऐप यहाँ पे आ गया। फिर आपने दोबारा से यहाँ पे रजिस्टर करनी है, ठीक है, फिंगर को। जैसे मैं रजिस्टर यहाँ फिंगर कर रहा हूँ, जैसे इस तरह, ठीक है। ये आपके फ्रंट कैमरे के बेस पे ही काम करता है और काम बहुत बढ़िया तरीके से करता है। आप यहाँ पर रजिस्टर कर लीजिए, उसके बाद काम क्या है वो आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, ठीक है। आपने यहाँ पे डन, वेल डन यहाँ पे हो गया, ठीक है। दोबारा से आपने इसे रजिस्टर कर लेना है, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ रजिस्टर, आपने रजिस्टर कर लिया। उसके बाद ये आपके डिवाइस में काम करना शुरू कर देगा। हम क्या करेंगे, चलिए बैक आते हैं। बैक आने के बाद चलिए हम करते हैं अपना यूट्यूब ओपन। यूट्यूब यहाँ पे ओपन हो गया। जैसे मैं यहाँ पे आऊँगा तो यही इसके यहाँ स्क्रीन पे आ गया, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम कोई मान लो कि हम यहाँ पे कोई वीडियो प्ले करते हैं, चलिए हम आपको यहाँ पे दिखा दो कोई वीडियो प्ले करके, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं अपना ही वीडियो यहाँ पे प्ले करता हूँ। चलिए हम अपना वीडियो यहाँ पे प्ले कर देते हैं। यहाँ पे मैं अपना वीडियो यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ, ठीक है, अपना वीडियो यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ। वीडियो प्ले होने के बाद क्या होगा, आप ध्यान से देखिए इसको हम कैसे कंट्रोल कर, करने वाला हूँ मैं अपने फिंगर से, मतलब अपने फ़ोन को टच नहीं करना है, विदाउट टच के ही आप अपने फ़ोन को यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। वो कैसे, आप ध्यान से देखिएगा। तो हम यहाँ पे लाएंगे, लेके आएंगे फिंगर, ठीक है। फिंगर जैसे मैं इस तरह करूँगा, ठीक है, फिर मैं ऊपर की तरफ करूँगा ना, ऊपर की तरफ करूँगा, देखो मोबाइल की साउंड यहाँ पे बढ़ रही।
वाला आ गया, ठीक है। तो इस तरह आ गया यहाँ पे, यहाँ पे आपको रेक्टेंगल आ गया, ड्रॉप, वाटर ड्रॉप का आ गया, ठीक है।
फिर मैं उस तरह नीचे के करूँगा, ठीक है,
तो इस तरह का आता है यहाँ पे, इस तरह का मिलता है, ठीक है आपको।
तो इस तरह साउंड कम हो रही है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे
फिर मैं जब मैं स्क्रीन पे ऐसे पिंच करूँगा ना, ऐसे पिंच करूँगा, पिंच करके रखूँगा, जैसे कि यहाँ पे देखते हो, पहले आप करिए, मैं अंगूठे से पिंच करूँगा, यहाँ पे आएगा पोज।
प्लस का ऑप्शन
अगर आप पोज करना चाहते हैं तो पोज कर लेंगे वीडियो को, ठीक है।
जैसे प्लस वाले गैलरी वाले ऑप्शन।
फिर अगर आप जो है, ठीक है, ध्यान से देखना, अब अब आपने जो है, जैसे हम यहाँ इस तरफ करेंगे, ठीक है, वीडियो आपका पॉज हो गया, मैं पॉज करूँगा तो अब अगर आप सिंक करना चाहते हैं आगे की तरफ तो आपका वीडियो आगे को सिंक हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे मतलब प्रॉपरली वर्क करता है, मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आप तो मुझे इतना जो आपको बता नहीं पा रहा हूँ, लेकिन आप जैसे ही यूज़ करेंगे ना तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो में, ठीक है, इस एप्लीकेशन के थ्रू। मान लो कि यहाँ पे मैं डबल फिंगर कर रहा हूँ, जैसे कि डबल फिंगर कर रहा हूँ, डबल फिंगर पिंच करूँगा तो मेरा फ़ोन जो है वो फुल स्क्रीन में आ जाएगा, ठीक है। डबल फिंगर पिंच करूँगा तो यहाँ पे वो आपकी फुल स्क्रीन यहाँ पे बंद हो जाएगी, ठीक है। तो आपका सिंगल स्क्रीन मतलब फुल स्क्रीन में अगर आप वीडियो प्ले करना चाहते हैं तो इस तरह करेंगे तो आपका जो है फुल स्क्रीन में आ जाएगा, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद अगर आप कोई रील देख रहे हैं, मान लो कि हमको रील देख रहे हैं, रील देख रहे हैं, ठीक है, हम ऊपर की तरफ करेंगे ना, ठीक है, या फिर नीचे की तरफ करेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे मेरे को बता नहीं पा रहा हूँ, आप ऊपर की तरफ करेंगे ऐसे, पहले ग्रीन आना चाहिए आपका, रील आपकी स्लाइड हो रही है, जैसे कि मैं एक सिंगल फिंगर कर रहा हूँ, देखते देखते सिंगल फिंगर कर रहा हूँ ऊपर की तरफ, देखो रील ऊपर की तरफ जा रही है, मतलब प्रॉपरली वर्क करता है ये, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है ये, बहुत अमेजिंग है। जब आप यूट्यूब यूज़ करेंगे ना, यूट्यूब यूज़ करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी, ठीक है। इस एप्लीकेशन लिंक आपको मैं दे दूंगा, आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। जो नेक्स्ट एप्लीकेशन है वो कौन सी है, जैसे कि आप कहीं दूर दराज में हैं, वहाँ पे आपका 5G सिग्नल नहीं आता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपका 5G सिग्नल नहीं आता है, कहीं दूर है, आपका घर दूर है, आपका ऑटोमेटिकली 5G से 4G स्विच हो रहा है, तो आपको दिक्कत आ रही है, आपका स्टेबल नहीं रह रहा है 5G, तो आपने अपने 5G को स्टेबल कैसे करना है, ठीक है, उसके लिए भी आपको एक एप्लीकेशन लेके आया हूँ, बहुत कमाल की है, 5G only application, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। यहाँ पे इसको ओपन करने का सेट 5G ओनली पे जाना है आपने, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद आपने यहाँ पे सिम वन सिम टू यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है कोई भी, ठीक है। तो आपने जिस सिम में आपने करना है आपने सिम सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद नीचे जाएंगे सेट प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, यहाँ पे जाएंगे तो आपको एन आर ओनली यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके डिवाइस में ऑटोमेटिकली 5G सिग्नल सेलेक्ट हो जाएंगे, मतलब आपकी जो 5G प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी इसको करने के बाद, और आपका नेटवर्क 5G ही रहेगा, वो 4G में स्विच नहीं होगा। यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम होने वाली है, वो कौन सी, वो है हमारी कॉलिंग की। तो आपको कॉलिंग की प्रॉब्लम आ सकती है, आपको कॉल नहीं आएंगे कई बार, कभी कॉल आएंगे, वो आपके डिवाइस पे भी डिपेंड करता है और आपके नेटवर्क पे भी डिपेंड करता है। लेकिन आपका इंटरनेट अच्छे चलेगा और बड़े से आप इंटरनेट ब्राउजिंग कर पाएंगे मज़े से, ठीक है। इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। इन दोनों एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जाइए और डाउनलोड कीजिए और मज़ा कीजिए। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।